हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं suresh kumar sharma और एक बार फिर से बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। आपको आपके घर में, परिवार में, आपके यार दोस्तों में या फिर ऑफिस में अक्सर लोग समझाते होंगे कि आपको जॉब करते समय ही अपने फ्यूचर को सिक्योर कर लेना चाहिए। यानी जिस समय आप नौकरी कर रहे होते हैं उस समय ही आपको थोड़ी-थोड़ी सेविंग करना शुरू कर देना चाहिए। लेकिन आपको ये कोई नहीं समझाता होगा कि आपको सेविंग कहाँ करनी चाहिए, क्योंकि सेविंग करने का भी एक सही तरीका होता है। क्योंकि कोई भी व्यक्ति यदि सेविंग करता है तो वो ये सोचकर सेविंग करता है कि वो अपने फ्यूचर में अपने लक्ष्यों को पूरा कर सके। लेकिन यदि आप सही तरीके से, स्मार्ट तरीके से सेविंग नहीं करते हैं तो आप कभी भी अपने लक्ष्यों को पूरा नहीं कर सकते। इसलिए आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपने लक्ष्यों को पूरा करना चाहते हैं तो आपको कहां पर और कैसे सेविंग करनी चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कि आप सेविंग ये सोचकर कर रहे हैं कि आप आने वाले फ्यूचर में करोड़पति बनना चाहते हैं, तो अब आपको सेविंग कहाँ पर करनी चाहिए ताकि आप जल्दी से जल्दी करोड़पति बन सकें। यही हम आपको यहाँ पर इस वीडियो में समझाने वाले हैं। सबसे पहले तो कहीं भी पैसा निवेश करने के लिए आपको ये समझ लेना चाहिए कि पैसा निवेश करने के लिए आपके पास दो पैमाने होते हैं, एक होता है रिस्क और दूसरा होता है रिटर्न। अब आपको सेविंग के लिए investment करने से पहले ये फैसला करना होता है कि आपको रिस्क के साथ चलना है या फिर आपको रिटर्न के साथ चलना है, क्योंकि बहुत सारे लोग अपने पैसे को लेकर किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, इसलिए वो रिटर्न को इग्नोर कर देते हैं। लेकिन ऐसे में ये होता है कि आप पूरा जीवन थोड़ा-थोड़ा पैसा निवेश करते हैं कहीं पर, सेविंग के लिए उस पैसे को जमा करते हैं, लेकिन आपने अपने फ्यूचर में उस सेविंग को लेकर जो सपना देखा है, मान लीजिए आपने करोड़पति बनने का, घर बन-, बनाने का या जो भी सपना देखा है, आपको ज़्यादा रिटर्न ना मिलने के कारण आप अपने उन लक्ष्यों को पूरा नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर आपको यदि इतना समझ में आ गया है कि यदि आपको जल्दी से जल्दी अपने लक्ष्यों को पूरा करना है तो आपको थोड़ा सा रिस्क के साथ चलना होगा। इतना समझ जाने से आपके लिए ये आसान हो जाता है कि आपको निवेश ppf में शुरू करना चाहिए या फिर आपको mutual fund में निवेश शुरू करना चाहिए। अब यहाँ पर मान लेते हैं कि आप अपने लक्ष्यों को पूरा करने के लिए हर महीने दस हज़ार रुपये निवेश कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि ये जो आप दस हज़ार रुपये जमा कर रहे हैं इससे आप अपने लक्ष्य को यानी कि करोड़पति बनने के जो आपका सपना है उस सपने को पूरा कर सकें। तो आपको इसके लिए ppf में निवेश शुरू करना चाहिए या mutual fund में शुरू करना चाहिए। तो आपको यहाँ पर हम साफ-साफ बता दें कि यदि आप थोड़ा सा रिस्क लेकर चलते हैं तो आपको mutual fund में निवेश शुरू करना चाहिए, क्योंकि mutual fund में यदि आप आज दस हज़ार रुपये हर महीने निवेश करते हैं तो आप जल्दी से जल्दी ppf के मुकाबले करोड़पति बन सकते हैं।
और इसका सबसे बड़ा कारण ये होता है कि ppf में सरकार हर तीन महीने में इंटरेस्ट तय करती है और ये जो इंटरेस्ट होता है ये छः परसेंट सात परसेंट के आसपास ही घूमता रहता है, जिसे कि हर तीन महीने में सरकार फिक्स करती है। आप जितना भी सेविंग ppf के अंदर करते हैं उसमें सरकार जो हर तीन महीने में इंटरेस्ट तय करती है उसी इंटरेस्ट के साथ में आपकी रकम आपको लौटा दी जाती है। हालांकि आपको ये बता दें कि सरकार किसी समय में ppf के ऊपर बारह परसेंट तक का भी रिटर्न देती थी और ये बात भी सच है कि किसी समय में ppf का जो इंटरेस्ट रेट था वो चार परसेंट से भी ज़्यादा नीचे गिर गया था। अब ऐसे में यदि मान लेते हैं कि आपकी उम्र तीस साल की है और आपने सत्ताईस से अट्ठाईस साल के बाद करोड़पति बनने का सपना देखा है, आपने लक्ष्य रखा है करोड़पति बनने का और आप दस हज़ार रुपये हर महीने निवेश करते हैं ppf के अंदर, तो मुझे नहीं लगता है कि आप सात से आठ परसेंट के इंटरेस्ट रेट से भी करोड़पति सत्ताईस साल में जाकर बन सकते हैं। लेकिन वहीं यदि दूसरी तरफ बात करें equity mutual fund की, तो उसमें आप हर महीने यदि तीस साल की उम्र में दस हज़ार रुपये की रकम जमा करते हैं, आप दस से बारह परसेंट तक इंटरेस्ट रेट हासिल कर सकते हैं और दस से बारह परसेंट इंटरेस्ट रेट से भी कई बार ऊपर चला जाता है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा बीस से इक्कीस साल लगेंगे और बीस से इक्कीस साल तक यदि आप दस हज़ार रुपये हर महीना तीस साल की उम्र से या फिर बाद में भी जमा करते हैं equity mutual fund के अंदर, तो आप बीस से इक्कीस साल के अंदर ही करोड़पति बन जाएंगे। आइए थोड़ा सा आपको ppf और mutual fund में फ़र्क भी समझा देते हैं। ppf mutual fund में रिस्क नहीं के बराबर होता है, equity mutual fund में शॉर्ट टर्म में रिस्क होता है। ppf में पंद्रह साल का लॉक इन पीरियड होता है, यानी कि आपको कम से कम पंद्रह साल तक के लिए निवेश करना होता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ equity mutual fund जैसे ELSS में लॉक इन पीरियड सिर्फ तीन साल का होता है। ppf में निवेश कर दिया तो कुछ शर्तों के साथ आप सात साल के बाद ही कुछ पैसा निकाल सकते हैं। mutual fund में कभी भी आप पैसा निकाल सकते हैं। यानी आपको अगर पैसा जमा करने के बाद बीच में पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो आपके लिए equity mutual fund ज़्यादा सेफ है, आप उसमें से कभी भी अपना पैसा वापस निकाल सकते हैं। अगर बात करें टैक्स में छूट की, तो ppf में पंद्रह साल तक निवेश करने पर अस्सी सी के तहत डेढ़ लाख रुपए तक की छूट मिलती है और ELSS में भी तीन साल तक निवेश करने पर अस्सी सी के तहत डेढ़ लाख रुपए तक की छूट दी जाती है। लेकिन यहाँ पर आप ये भी याद रखिए कि यदि आप रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो ppf आपके लिए सुरक्षित है।
अब यदि आपके मन में ppf और equity mutual fund को लेकर कोई भी क्वेश्चन है तो हमसे आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बराबर में बेल का आइकॉन है, उसे भी जरूर प्रेस करें ताकि इस चैनल पर जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।